हेलो एवरीवन, आज मैं आपको क्लास टेन के chapter नंबर वन संसाधन विकास के बारे में पढ़ाने वाला हूं, जो कि जो संसाधन विकास से जितने सारे सवाल पूछे गए हैं, ठीक है, ये सभी बोर्ड एग्जाम के लिए है। बट अगर देखा जाए तो झारखंड बोर्ड में फ़िलहाल में जो अभी निकाला है सेट फाइव तक, set one, set two, set three, set four, set five तक जो निकाला है, आप उसको बहुत ही आसानी तरीके से याद कर सकते हैं। ये मैंने जो सेट फाइव तक जितने सवा, आ, सारा सवाल पूछा गया है, ठीक है, संसाधन विकास से, ये सारे सवालों को हम क्या किए हैं, टाइपिंग करके हम एक अलग पेज में लिख करके रख लिए हैं। मतलब chapter 1 से कितना सारा सवाल और किस किस पॉइंट से पूछा गया है, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मतलब जो टॉपिक हैं जो पूछा गया उसी टॉपिक के बारे में आज हम लोग बहुत ही डिस्कस करने वाले हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि set one, set two, set three, set four, set five JAC के द्वारा ये पांच मॉडल पेपर जारी किया गया है। और ये पांचों मॉडल पेपर को आप आंसर क्वेश्चन मत रटिए, चूँकि ये नहीं कहा आपके JAC board ने, ये नहीं कहा कि भैया आपको इसी से सवाल आएंगे, इस टाइप के सवाल पूछे जाएंगे, इस टॉपिक से सवाल पूछे जाएंगे, बट कुछ ना कुछ डाटा तो चेंज हो सकता है, हमारा ऑप्शन चेंज हो सकता है, सवाल पूछने का तरीका चेंज हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप ये सवाल रट के गए हैं कि, कि काली मृदा कहाँ पाई जाती है, ठीक है, आ, या एक आप उसमें से एक अगर पढ़ लिए तो इसका मतलब ये नहीं कि वही पूछेगा, सो ये भी पूछ सकता है कि इनमें से किस रा-, किन राज्यों में काली मृदा नहीं पाई जाती है, ये भी तो आपको पूछ सकता है, तो आपको पूरा गहराई से जानना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे देख रहे हैं पंजाब में भूमि निमीकरण का मुख्य कारण क्या है। पंजाब में पूछा था, पंजाब में पूछा है, ये जरूर नहीं कि पंजाब वाला ही पूछेगा, आपको भी पूछ सकता है कि झारखंड में भूमि निमीकरण के क्या कारण है। तो ये सही सवालों का जवाब आसानी से दे पाइएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को देर ना करते हुए हम लोग चलिए हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं। तो चलिए एकदम इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है, क्योंकि आज हम आपको बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट देने वाले हैं। इस कॉन्सेप्ट के द्वारा आप सेट फाइव तक बिना रटे बिना सोचे एकदम सभी सवालों का जवाब बहुत ही आसानी से दे पाइएगा। देख लीजिए, आपको बिलीव नहीं हो रहा तो आप आराम से इस चैनल तक बने रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्या है, आप ये मैंने बुक से हम इसलिए लिए हैं ताकि आपको ये प्रूव करने के लिए कि जो भी हमारा एनसीईआरटी बुक जो देता है वही डाटा हमारा सही माना जाता है, इसलिए मैंने आप एनसीईआरटी बुक का जो है सो यहाँ से लिए हैं फोटो खींच करके, ताकि आपको यहाँ से दिखा के चीज़ों को दिखा रहे हैं कि एनसीईआरटी में किस किस टॉपिक से और कहाँ कहाँ से पूछा गया है, ठीक है। अगर आंसर भी, अगर आपके ऑप्शन भी गलत है, क्या सही है और क्या सही गलत रहेगा, ये सभी चीज़ आप किससे अनुमान लगा सकते हैं, तो अनुमान लगा सकते हैं एनसीईआरटी बुक के द्वारा ही लगा सकते हैं जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहला है कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जाती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभाव्य है और सांस्कृतिक रूप से मान्य है, एक संसाधन है। मतलब हम संसाधन का मतलब ये नहीं कर सकते कि जो हमारे आवश्यकताओं को पूरा करे, मतलब संसाधन का मतलब हुआ कि पर्यावरण में उपलब्ध वे वे सभी वस्तुएं या प्रत्येक वस्तु जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करे, लेकिन साथ ही साथ में इस बात को भी ध्यान रखना है कि उसके लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी होना बहुत ही ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी उपलब्ध होना, प्रौद्योगिकी का उपलब्ध होना ज़रूरी होता है, ठीक है। अब मान लीजिए हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है तो उस चीज़ को हम नहीं उपयोग कर पाएंगे, तो फिर दिक्कत हो जाएगा, फिर बेकार हो जाएगा। कहता है जो आर्थिक रूप से संभव हो, आर्थिक रूप से संभव हो, इसका मतलब होता है कि ऐसा नहीं कि मान लीजिए हम एक गड्ढा पाँच फीट का एक गड्ढा खोदें और पाँच फीट का गड्ढा खोदने के बाद हमें एक किलो ही मान लीजिए कोयला मिला, तो भैया एक किलो कोयला का दाम मान लीजिए चालीस रुपया है, और आपने जो पाँच फीट का गड्ढा खुदाई करने में जो आपका जो आर्थिक क्या था, जो पैसा जो खर्च हुआ, जो इन्वेस्ट में मतलब जो मजदूरी लगा, उसमें लग गया मान लीजिए पाँच सौ हज़ार रुपया मान लीजिए, ठीक है। तो आप ज़रा खुद सोचिए क्या ये आपके लिए फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ, तो आप खुद बता सकते हैं कि हमारे लिए बहुत ही नुकसान हुआ। तो हम कह सकते हैं कि वैसे संसाधन जिसमें खर्च अधिक करने के बाद ये हमारा मुनाफा ना हो, मतलब अधिक पैसा खर्च करें और हमें हानि हो, ठीक है, उसे निकालने में या कुछ भी करने में पैसा अधिक खर्च लगे, तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि आर्थिक रूप से ये संभव भी होना चाहिए कि भैया कि हम अगर यदि पाँच फीट का गड्ढा कर रहे हैं तो अगर हम पाँच सौ रुपया का लागत कर रहे हैं, पाँच सौ रुपया इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो हमें कम से कम हज़ार दो हज़ार से प्लस रुपया मतलब इन प्रॉफिट होना चाहिए, तभी हमारे लिए संसाधन होगा। दूसरा है सांस्कृतिक रूप से मान्य होना चाहिए। सांस्कृतिक रूप से मान्य का मतलब होता है कि मान लीजिए कोई मंदिर है और इस मंदिर के नीचे बहुत सारे सोना पाया जाता है, पाया जा रहा है, ठीक है। तो अगर यदि वहाँ के समुदाय के लोग ये नहीं चाहता कि इस मंदिर को तोड़ें और तोड़ करके सोना को निकालें, तो वह जो सोना इसके अंदर दबा हुआ है, यह हम कहेंगे कि यह अगर सांस्कृतिक रूप से वहाँ के समाज के लोग, वहाँ के लोग ये नहीं करने दे रहे हैं, तोड़ने नहीं दे रहे हैं या निकालने के लिए आपको अनुमति नहीं देते हैं, तो उसके नीचे जो सोना दबा है वह संसाधन संसाधन नहीं कहलाएगा, क्योंकि हमारे उपयोग में नहीं है तो वो संसाधन नहीं होगा, ठीक है। तो आपको यही सवाल पूछा है आपके एनसीईआरटी मतलब क्या कहते हैं जैक बोर्ड में मॉडल सेट में, कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारे आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है और जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभव है और सांस्कृतिक रूप से मान्य भी है, क्या है? तो ऑप्शन में दिया एक संसाधन है, तो आप इसको टिक लगा दीजिएगा। आगे बढ़िए, इसके बाद जो अगला सवाल पूछा गया, कहते कहते हैं संसाधनों का वर्गीकरण निम्न निम्न प्रकार से किया जा सकता है। उत्पत्ति के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, जैव और अजैव। समाप्तता के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, नवीकरणीय और अनवीकरणीय। आपको सवाल ये दो से पूछा गया है और जो तीसरा सवाल जो पूछा गया है वो पूछा है अंतर्राष्ट्रीय संसाधन से, ठीक है। इसके अलावा कोई भी यहाँ पे सवाल नहीं उठाया गया है। तो आपको ये तीन चीज़ आपके लिए यहाँ बहुत ही वी वी आई चीज़ है। कौन? उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के? दो। समाप्तता के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के? दो, नवीकरणीय और अनवीकरणीय। तो नवीकरणीय और अनवीकरणीय से एग्जाम्पल के साथ पूछा गया कि इनमें से कौन नवीकरणीय नवीकरणीय नहीं है, कौन जैव और कौन अजैव है। मतलब जैव अजैव और नवीकरणीय अनवीकरणीय बहुत ही वी वी आई है। और एक पूछा अंतर्राष्ट्रीय से, ठीक है, बाकी कोई भी नहीं पूछा है, ठीक है। तो अगर यदि आपको पूछे कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं तो आप आसानी से जवाब दे पाएंगे दो, कौन कौन? जैव और अजैव। समाप्तता के आधार पर उसी प्रकार से बता देंगे नवीकरणीय और अनवीकरणीय दो होता है, ठीक है। स्वामित्व के आधार पर बता देंगे व्यक्तिगत, सामुदायिक, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, चार प्रकार के होता है। विकास के स्तर के आधार पर कितने होते हैं? संभावी, विकसित, भंडार और संचित, ये भी चार होता है। आगे बढ़िए, अगला जो सवाल आ रहा है संसाधनों के प्रकार। मैंने जो बताया था कि जो मेन टॉपिक जिससे सवाल पूछा गया वो है जैव और अजैव से। जैव और अजैव से सवाल पूछा गया। कहता है वैसे संसाधनों की प्राप्ति जिसकी प्राप्ति जीव मंडल से होती है उसे हम क्या कह सकते हैं? हम जैव संसाधन कहते हैं। जैसे मनुष्य, वनस्पति जात, प्राणी जात, मत्स्य जीवन, पशुधन, ये सभी संसाधन जो हैं वो जैव संसाधन कहलाते हैं, मतलब जो जीव जीव मंडल से प्राप्त होती है। अजैव संसाधन, वे सारे संसाधन, इसको ऊपर कर लेते हैं, वे सारे संसाधन कहता है जो निर्जीव वस्तुओं से बने हैं उसे अजैव संसाधन कहते हैं। उदाहरण के लिए चट्टान, धातुएं, ये सभी के सभी क्या हैं? अजैव संसाधन हैं। तो अगर यदि आपको एक सवाल पूछ दे कि इनमें से कौन अजैव संसाधन है, चट्टान, ऑप्शन बी में मनुष्य, ऑप्शन सी में दे दे मान लीजिए जानवर, ऑप्शन डी में मत्स्य, तो आप क्या मारेंगे? आप इजी तरीके से बता सकते हैं कि चट्टान होगा। इसका आगे देखते हैं नवीकरणीय योग्य, नवीकरण योग्य और अनवीकरण योग्य। आप इसको सिंपल से ऐसे समझ लीजिए, नवीकरण का मतलब जिसका उपयोग हम लोग बार बार करते हैं, ठीक है, जिसका उपयोग बार बार करते हैं उसे नवीकरणीय संसाधन कहते हैं, मतलब इसका उपयोग बार बार किया जा सकता है। अनवीकरणीय संसाधन का मतलब इसका उपयोग एक बार ही हम कर सकते हैं उसे हम कहते हैं अनवीकरणीय संसाधन। जैसे अगर जल है तो जल का उपयोग एक बार नहीं बल्कि आप बहुत मतलब अनेक बार कर सकते हैं, मतलब बार बार उपयोग कर सकते हैं। उसी प्रकार से आपका पवन ऊर्जा का उपयोग हम बार बार कर सकते हैं, एक से अधिक बार कर सकते हैं। सौर ऊर्जा का उपयोग भी हम बार बार कर सकते हैं। आज ही अनवीकरणीय में जैसे कि अगर हम बात करें जीवाश्म ईंधन, ठीक है, मतलब जो अचक्रीय होता है जिसका उपयोग बार बार नहीं कर सकते, जैसे कोयला हो गया, अब यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक दिया है, रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे हुआ था। ये बहुत ही वीवीआई सवाल है, ये बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। कहता है जून उन्नीस सौ बानवे में सौ से भी अधिक राष्ट्राध्यक्ष ब्राजील के शहर, जो ब्राजील का एक शहर था रियो डी जेनेरो में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। यहाँ से आपको इतना ही सवाल पूछेगा, ठीक है, कि रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। आगे देखिए, ये बहुत ही वीवीआई सवाल है। अंतर्राष्ट्रीय संसाधन, कहता है कुछ अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं संसाधनों को नियंत्रण करती है, जैसे तटरेखा से समुद्री, कहता है दो सौ समुद्री मील की दूरी से परे, मतलब खुले महासागरीय संसाधनों पर किसी देश का अधिकार नहीं होता है, इसे हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संसाधन, ठीक है। यहाँ पे सवाल ही पूछा गया कि कितनी समुद्री मील, तो दो सौ समुद्री मील होगा, ठीक है। मतलब अगर इसका उपयोग करना है तो आपको अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से सहमति लेना पड़ेगा, उसके सहमति के बिना उपयोग नहीं कर सकते हैं। एक जो बहुत ही वीवीआई टॉपिक है, यहाँ से क्या सवाल पूछा, देखिए ये जो बॉक्स देख रहे हैं ये आपका मैदानी क्षेत्र, मतलब मैदान कितना परसेंट है तो फोर्टी थ्री परसेंट है, पर्वत कितना परसेंट है तो थर्टी परसेंट, ठीक है, पठार कितना परसेंट है तो सत्ताईस परसेंट, ठीक है। आगे जाइए, काली मृदा, कहता है काली मृदा, इन मृदाओं का रंग काला तो सभी को पता है, इन्हें रेगर मृदा कहते हैं, इन्हें काली कपास मृदा भी कहते हैं। अब ये मृदा पाई कहाँ कहाँ जाती है, तो आइए हम लोग नक्शा के आधार पर चेक करते हैं, ठीक है। ये सवाल पूछा भी गया, देखिए यहाँ पे सभी को पता है कि ये वाला जो भाग है ये गुजरात है, ठीक है, और यहाँ पे गुजरात के जस्ट बगल में क्या है, तो ये वाला भाग आप देखिएगा तो महाराष्ट्र है, और यहाँ पे बीचों बीच में क्या है तो एमपी है, मध्य प्रदेश है, ठीक है। तो जब आप देख रहे हैं गुजरात ये वाला है और यहाँ पे गुजरात में जो है काली मृदा नहीं पाई जा रही, ठीक है। तो आपको ऑप्शन के साथ पूछा जाएगा कि इनमें से किन राज्यों में काली मृदा नहीं पाई जाती है, तो वहाँ पे आप टिक लगा लीजिएगा आसानी से, ठीक है, कि गुजरात में पाया जाता है, मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र में, ठीक है। इन सभी क्षेत्रों में काली मृदा पाई जाती है, बाकी आपका ये जो राजस्थान है यहाँ पे नहीं पाई जाती है। आगे बढ़िए, अब आइए एक टॉपिक हमारा है जलोढ़ मृदा। यह मृदा विस्तृत रूप से फैली हुई है और यह देश की महत्वपूर्ण मृदा है, मतलब सॉरी मृदा है। वास्तव में संपूर्ण उत्तरी मैदान जलोढ़ मृदा से बनी, मतलब भारत का अगर देखिएगा उत्तरी मैदान आपको दिखा रहे हैं, ये भारत का जो उत्तरी मैदान देख रहे हैं, ये वाला जो भाग है ये आपका किससे बना है, तो ये बना है जलोढ़ मृदा से, ठीक है। एक मिनट, हम्म कहते हैं मृदाएं हिमालय की तीन महत्वपूर्ण नदी तंत्रों जैसे सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के द्वारा लाए गए निक्षेपों से बनी है। मतलब अगर आपसे सवाल ये भी पूछे कि ये किन किन नदियों के निक्षेपों से बना है जलोढ़ मृदा, तो आप आसानी से जवाब दे पाइएगा, सिंधु नदी, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के निक्षेपों से बना है क्या, जलोढ़ मृदा। ठीक है, यहाँ से इतना ही आपके लिए भी सवाल था। अब यहाँ से एक और सवाल क्या पूछता है कि जो आयु के आधार पर जलोढ़ मृदाएं दो प्रकार की होती है। पहला पुराना जलोढ़ जिसे बांगर भी कहते हैं, दूसरा नया जलोढ़ जिसे खादर भी कहते हैं। बांगर मृदा में क्या होता है, जो कंकर ग्रंथियों की मात्रा ज़्यादा होती है, मतलब कंकर ज़्यादा पाए जाते हैं। खादर मृदा में, खादर मृदा में बांगर मृदा की तुलना में ज़्यादा महीन कण पाए जाते हैं, मतलब इसके जो कण होते हैं वो थोड़ा सा पतले होते हैं। कहता है जलोढ़ मृदाएं क्या होता है, तो बहुत उपजाऊ होती है। अधिकतर में इसके कहता है अधिकतर जलोढ़ मृदाएं पोटास, फास्फोरस और चूनायुक्त होती है, जो इनको गन्ने, चावल, गेहूं, अन्य अनाजों और दलहन फसलों की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। अब आगे बढ़ते हैं। अब एक ये यहाँ नया टॉपिक आया, भूमि निम्नीकरण के समस्याओं को सुलझाने के कई तरीके। क्या क्या मतलब भूमि जो निम्नीकरण होता है इसके क्या क्या तरीके सुलझाने के। तो वनारोपण हो गया, अधिक से अधिक जंगल लगा के। चारागाहों का उचित प्रबंध, मतलब कि इतना ही क्षेत्र तक आपको चारागाह करना है, अधिक चारागाह नहीं करना है, जो भी कुछ है उसका एक प्रबंध करके। अब कहता है पेड़ों की रक्षक मेखला, पशुचारण नियंत्रण, रेतीले टीलों को कांटेदार झाड़ियाँ लगाकर अस्थिर बनाने की प्रक्रिया से भी भूमि कटाव की रोकथाम और शुष्क क्षेत्रों में की जा सकती है। कहता है बंजर भूमि के उचित प्रबंधन, खनन नियंत्रण और औद्योगिक जल को परिष्कृत के पश्चात भी विसर्जित करके जल और भूमि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। अब कहता है मानव की कुछ क्रियाएं इस कारण मतलब जो होता है ये भूमि निम्नीकरण होता है। देखिए एक हो गया वनोन्मूलन, अधिक से अधिक जंगल की कटाई हो गया। अति पशुचारण, अधिक पशुचारण करने से। खनन ने भी, जो अधिक खनन से भी क्या हुआ है कि भूमि निम्नीकरण का हुआ है, मतलब भूमि निम्नीकरण के जो मुख्य कारक देखिएगा तो वनोन्मूलन हो गया, अति पशुचारण हो गया, खनन हो गया। अब देखिए इससे कौन कौन राज्य प्रभावित हुए हैं। कहता है खनन के कारण झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसे राज्यों में वनोन्मूलन भूमि निम्नीकरण का कारण बना है। मतलब अधिक से अधिक जंगल कटे हैं जिससे क्या हुआ है, भूमि का निम्नीकरण हुआ है। पूछेगा झारखंड में किस कारण से भूमि का निम्नीकरण हुआ, तो बोलिएगा वनोन्मूलन है ना जो हुआ है, मतलब भूमि का निम्नीकरण जो हुआ है वो उसके निम्नलिखित कारण है, है ना। मतलब इसका मेन कारण है खनन। पूछेगा खनन से किन किन राज्यों में भूमि का निम्नीकरण हुआ है, तो बोलिएगा झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, ठीक है। अब अगला सवाल क्या है, आगे देखिएगा। फिर कहता है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में अति पशुचारण, मतलब यहाँ पे अधिक से अधिक पशुचारण किया जाता है, इसके कारण भूमि निम्नीकरण हुआ है। पूछेगा महाराष्ट्र में मतलब भूमि निम्नीकरण के क्या मुख्य कारण है, तो मुख्य कारण क्या है, तो मुख्य कारण है पशुचारण। उसी प्रकार से गुजरात, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश में पशुचारण मतलब सॉरी भूमि निम्नीकरण के क्या कारण है, मुख्य कारण क्या है, तो पशुचारण है। हमारे जो सेट में पूछा गया वो पूछा गया कि पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में अधिक सिंचाई भूमि निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी है। यहाँ पे कंफ्यूजन करते हैं गहन की खेती, अधिक सिंचाई, तो आप आपको हम यहाँ पे इसीलिए हम क्या किए हैं, जो एनसीईआरटी बुक का जो मतलब फोटो खींच करके हम यहाँ पे रख कर दिए ताकि आप, आप भी बिलीव कर सकते हैं कि देखिए हाँ ये बुक में चीज़ मेंशन किया गया है कि अधिक सिंचाई के कारण ही पंजाब में भूमि निम्नीकरण हुआ है। तो पंजाब पूछे, हरियाणा पूछे या पश्चिमी उत्तर प्रदेश पूछे तो वहाँ पे भूमि निम्नीकरण के क्या कारण है, तो अधिक सिंचाई है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए यहीं तक तो हमारा कंप्लीट हो गया था, ये था मेन मेन पॉइंट। अब आइए हम लोग क्वेश्चन आंसर करते हैं। अब देखिए पाँच सेट कैसे उड़ जाएगा। सो उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, तो भैया हम अभी आप जस्ट आपको पढ़ाए हैं, अगर बिलीव नहीं हो रहा है तो आपको मैं दिखा देता हूँ। उत्पत्ति के आधार पर देखिए, उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने हैं, तो दो, जैव और अजैव। पहला सवाल का जवाब मिला, वह सब दिखाने की जरूरत नहीं, हम लोग बना लेंगे इसे ही। दूसरा है पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण है। पंजाब में क्या है, तो अधिक सिंचाई। क्या होगा, अधिक सिंचाई। जैसे कि हमने अभी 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 जस्ट मैंने आपको पहले बताया, पंजाब पूछे, हरियाणा पूछे या पश्चिमी यूपी पूछे, तो यहाँ ये तीनों का जो जवाब होगा भूमि निम्नीकरण का वो होगा अधिक सिंचाई होगा। अगर झारखंड कहता तो खनन कहते हैं, ठीक है। अब कहता है किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है, तो किस राज्य में पाई जाती है, तो आपका हो गया एक महाराष्ट्र, एक एमपी जिसको बोलते हैं मध्य प्रदेश, और तीसरा हो गया गुजरात। ये तीन याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद है समाप्तता के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, तो अगर यदि आप भूल गए हैं तो बिल्कुल आसानी से यहाँ एक बार देख लीजिए कि समाप्तता के आधार पर संसाधन कितने, दो, कौन कौन, नवीकरणीय और अनवीकरणीय। अगला सवाल देखते हैं। ओह, क्वेश्चन नंबर वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव देखते हैं। किस राज्य में श्रीदार खेती की जाती है? तो श्रीदार खेती की जाती है आपका उत्तराखंड में। कहाँ की जाती है? उत्तराखंड में की जाती है। पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो पूर्वी तट के डेल्टाओं पर मैंने क्या बताया, पूर्वी तट के अगर पूछेगा तो बोलिएगा आप जलोढ़ मृदा। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस मृदा को रेगर या स्वतः जुताई वाली मृदा भी कहते हैं? तो रेगर मृदा किसे कहते हैं? काली मृदा को कहते हैं, सभी को पता है, काली कपास मृदा भी उसे कहते हैं। अब आइए क्वेश्चन नंबर एट, संसाधन किससे कहते हैं? तो संसाधन मैंने अभी आपको बताया कि हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करे, है ना, जिसको बनाने के लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी उपलब्ध है और आर्थिक रूप से संभव हो, सांस्कृतिक रूप से मान्य हो, उसे हम संसाधन कहते हैं। अगला सवाल कहता है भूमि निम्नीकरण के कारक क्या हैं? तो भूमि निम्नीकरण के कारक हम लोग पढ़ लिए, क्या क्या कारण है भूमि निम्नीकरण के, क्या क्या कारक हैं, ठीक है। अगर आप भूल गए हैं तो आप सीधा आ जाइए भूमि निम्नीकरण के कारक में। एक मिनट देखिए, भूमि निम्नीकरण के मुख्य क्या क्या कारक हैं? वनोन्मूलन, अति पशुचारण, खनन, ठीक है, ये भूमि निम्नीकरण के मुख्य भूमिका निभाई है, ठीक है। अब हम लोग अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना देख लिए थे? <clears throat> सेवन हो गया था, एट हो गया, नाइन हो गया ना। आइए टेन में, भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग मैदानों के रूप में पाया जाता है? तो भैया आपको मैदान पूछे, पठार पूछे और भी कुछ पूछे तो हम आपके लिए यहाँ पे एक डेटा रखे हैं जिससे कि तीनों ये चारों बन जाएगा। देखिए मैदान कितने हैं? फोर्टी थ्री परसेंट, पर्वत कितना है? तीस परसेंट, पठार कितना है? सत्ताईस परसेंट, ठीक है। मतलब मैदान सबसे अधिक है फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री परसेंट मैदान हो गया, फिर सत्ताईस परसेंट क्या हो गया? पठार हो गया, और थर्टी परसेंट क्या हो गया? पर्वत हो गया। तो अगर पूछे भारत के कुल क्षेत्रफल में मैदान कितने प्रतिशत है तो फोर्टी थ्री परसेंट है। और पूछेगा कि पर्वत कितने हैं तो पर्वत सीधा सीधी तीस है। अब जो बच गया वो पठार होगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं, कहाँ तक हमने कर लिया? क्वेश्चन नंबर टेन हो गया, इलेवन, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो भैया लौह अयस्क की बात कर रहा है तो लौह अयस्क जो होता है ना कि ये आपका अनवीकरणीय संसाधन है, ठीक है, नवीकरणीय नहीं है।
क्वेश्चन नंबर, ओह सॉरी, हमने इलेवन के बाद थोड़ा सा पेज उल्टा पुल्टा हो गया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। ट्वेल्व लिखते हैं। आपके घर में एक दूध देने वाली गाय है, आप इसे किस तरह का संसाधन मानते हैं? तो भैया गाय अगर दूध देगी तो ऐसा सुना कि एक ही दिन देगी, है ना। और वैसे भी आपको पता है कि जो गाय है वो आएगा जैव संसाधन में, क्यों? क्योंकि ये क्या है, सजीव है, ठीक है, जीव मंडल में आता है, इसलिए क्या हो जाएगा हमारा जैव संसाधन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जिस भूमि पर खेती की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो जिस भूमि पर खेती की जाती है उसे हम कहते हैं कृषि योग्य भूमि, और जिस भूमि पर खेती नहीं की जाती है उसे कहते हैं गैर कृषि योग्य भूमि। अब कहता है बांगर और खादर किस मिट्टी का प्रकार है? तभी अभी आपको पढ़ा दिए, जलोढ़ मृदा। कौन सा मृदा होगा? जलोढ़ मृदा। मतलब आयु के आधार पर जलोढ़ मृदा को दो भागों में बांटा गया, बांगर और खादर। नवीकरणीय संसाधन किससे कहते हैं? सभी को पता है। नवीकरणीय संसाधन वैसे संसाधन जिससे जिसका उपयोग हम लोग बार बार कर सकते हैं, ठीक है, उसे नवीकरणीय संसाधन कहते हैं। इसके बाद सोलह नंबर है, कितने किलोमीटर के बाद किसी देश का महासागरीय संसाधनों का अधिकार नहीं होता है? ठीक है, तो आपको बता ही दिए, दो सौ समुद्री मील दिया है। इसके आगे देखेंगे, ये हो गया था सेवनटीन एटीन बच गया था। कहता है भारत के कुल क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पठारी भाग है? तो मैंने बताया पर्वत कितना परसेंट, फोर्टी थ्री परसेंट है ना। इसके बाद जो सॉरी पर्वत बोल रहे हैं, एक मिनट, मतलब जो मैदान हो गया, मैदान है वो आपका फोर्टी थ्री परसेंट है, ठीक है। इसके बाद पूछ रहा पठार, ठीक है, तो पर्वत हो गया तीस परसेंट, तो पठार बच गया सत्ताईस परसेंट, ठीक है। आप चाहें तो देख भी सकते हैं, देखिए है मैदान फोर्टी थ्री परसेंट, पर्वत तीस परसेंट, पठार बच गया आपका सेवन ट्वेंटी सेवन परसेंट, सत्ताईस परसेंट। अब एक सवाल बच गया लास्ट, अठारहवां क्या है? कहता है मृदा अपरदन का कौन सा कारण नहीं है? तो जब आप मृदा अपरदन के कारण को जान लीजिएगा तो कौन नहीं नहीं दे पाइएगा क्या? अगर यदि अब आपको हम सेट मॉडल सेट पर ले चलेंगे ऑप्शन के साथ तो बहुत ईजी तरीके से आप बना सकते हैं, ठीक है। एक मिनट आपको हम ले चलते हैं।